Android 15 ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है और गूगल ने पिक्सल फोन्स के अंदर Android 15 को पुश करना शुरू कर दिया। इवन कई सारे मैन्युफैक्चरर्स ने अपनी जो ओएस होती है, जो रोम होती है, वो भी यहाँ पे शोकेस करना शुरू कर दी। Funtouch OS 15 की, One UI 7.0, HyperOS 2.0 की, या फिर बात करें OxygenOS 15 की, इन सब के अंदर आपको देखने को मिल रहा है Android 15। तो Android 15 के अंदर क्या नई चीजें और इन UI के अंदर क्या नई चीजें, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ Android 15 के अंदर कुछ ऐसे मेजर चेंजेस जो गूगल ने करे। सबसे पहला चेंज किया है प्राइवेट स्पेस का, जहां पे Android के अंदर कोई भी अगर आपकी पर्सनल ऐप है, बैंकिंग ऐप्स है, इनको आप सेपरेट तरीके से अलग यहाँ पे रख सकते हैं ताकि आपकी प्राइवेसी वगैरह यहाँ पे थोड़ी सी सुरक्षित रहे। ये काम करती है यहाँ पे प्राइवेट स्पेस की आपकी नॉर्मल ऐप लिस्ट में जो आपकी बैंकिंग ऐप्स होती है वो यहाँ पे नहीं आएंगी। इसके साथ अगला काम किया गया एंटी थेफ्ट का, यानी कि फोन के अंदर एआई का यूज किया जाएगा कि अगर आपका फोन कोई लेके भाग गया, किसी ने फोन आपका छीन लिया, तो फोन के अंदर एंटी थेफ्ट फीचर्स को इंप्लीमेंट किया जाएगा। इसके साथ एक और इंटरेस्टिंग फीचर है कि मोबाइल फोन को अगर आप एज अ वेबकैम के तरीके से यूज करना चाहते हैं विंडोज पीसी के अंदर, तो वो भी आप डायरेक्टली Android 15 के अंदर यहाँ पे कर लेंगे। इसके साथ ही security मेजर्स को भी इनहेंस किया गया, यानी कि मोबाइल फोन के अंदर अगर कोई फाइंड माई डिवाइस ऑफ करता है या फिर उसके अंदर सिम कार्ड चेंज करता है तो एडिशनल security को रखा गया है। और तो और यहाँ पे App Archiving को भी रखा गया कि मोबाइल फोन के अंदर कोई ऐप अगर लंबे समय तक यूज ना करे तो ऐप को तो वो अनइंस्टॉल कर देगा, लेकिन ऐप के अंदर जो यूजर का डेटा होता है ना वो उसे डिलीट नहीं करेगा। तो अगर आप ऐप को दोबारा से लेकर आते हैं तो यहाँ पे आप वहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं जहां पे आपने आखिरी बार उसे छोड़ा था। इसके साथ multitasking में App Pairing डाले, जिसकी फोल्डेबल फोन के अंदर मल्टीपल ऐप्स को आप एक साथ पेयर करके यहाँ पे यूज कर सकते हैं। कैमरास के अंदर गूगल पिक्सल के अंदर ऑब्वियसली लो लाइट वगैरह के बूस्ट वगैरह इंक्लूड किया गया है और हाँ, गूगल पिक्सल में जेमिनी एआई को इंटीग्रेट यहाँ पर किया गया है। इसके साथ ही देखा जाए तो यहाँ पे satellite connectivity को भी Android के अंदर इंट्रोड्यूस किया जा रहा है और यहाँ पे जो डिस्प्ले एनहेंसमेंट्स होती है वहां पर भी काम किया जा रहा है। इसके साथ ही security एनहेंसमेंट्स पे भी काम किया जा रहा है। पार्शियल स्क्रीन शेयरिंग जैसे फीचर को डाला जा रहा है कि अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड या शेयर कर रहे हैं तो स्क्रीन का एक छोटा सा हिस्सा रिकॉर्ड या शेयर कर सकते हैं आप। और अगर यहाँ पे कोई भी सेंसिटिव नोटिफिकेशन आती है जैसे कि ओटीपी वगैरह आते हैं तो ये इनको हर एक ऐप के लिए यहाँ पे विजिबल रहा है, इस चीज का भी ख्याल रखा गया। ओवरऑल देखा जाए तो Android 15 एक ऐसा UI है जिसके अंदर कुछ माइनर चेंजेस और कुछ ऐसी यूजफुल चीजों को इंटीग्रेट किया गया। लेकिन अगर आप कोई मेजर चेंज एक्सपेक्ट कर रहे हैं Android 15 के साथ तो आपको यहाँ पे थोड़ी सी मायूसी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ऐसे बड़े चेंजेस Android 15 के अंदर नहीं है। और इसका एक इंपैक्ट यहाँ पे ये पड़ रहा है कि Android 16 शायद हमें जून 2025 में ही देखने को मिल जाए, जहां पे पिक्सल devices और AOSP रोम के अंदर आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे Android 16 को। लेकिन हाँ, वहां पर भी देखने वाली बात है कि Android 15 की तुलना में कुछ ज्यादा बड़े इंप्रूवमेंट लाता है या फिर Android 15 जैसी सिंपल रह जाता है। अब बात करते हैं उन फीचर्स की जो आपको दूसरी जो कस्टम स्किन और UI होती है जो मोबाइल फोन कंपनीज लेकर आती है उसमें क्या है। सबसे पहले बात करते हैं One UI 7 की। One UI 7 हाल ही में देखा तो बीटा फेज के अंदर चल रहा है और सैमसंग अपने S25 लाइनअप से इसको इंट्रोड्यूस करेगी और वहां पर यह दिखाएगी कि सैमसंग ने इसके साथ क्या क्या नई चीजें करी है और उसके बाद धीरे धीरे बाकी फोन्स में भी आएगा। एक दो अच्छी बातें हैं One UI के साथ। इस बार जो एप्स का जो आइकन होता है वो यहाँ पे कंप्लीटली चेंज किया जा रहा है, नोटिफिकेशन के अंदर चेंजेस हो रहे हैं और तो और यहाँ पे क्विक सेटिंग्स के अंदर भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, जो UI के अंदर एक मेजर चेंज है जब से One UI यहाँ पर आया था।
इसके साथ अगला बड़ा चेंज मिलेगा एआई को लेके। एआई के अंदर जो फोटो एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं, एआई ट्रांसक्रिप्शन के जो सर्विसेज थे वो सारी चीज़ों को और बेटर किया जाएगा और गैलेक्सी एआई का सेकंड वर्जन को सैमसंग इंट्रोड्यूस कर सकती है जब अपना गैलेक्सी S25 यहाँ पर लाएगी। इसके साथ वन UI को इस तरीके से डिजाइन किया जाएगा जहां पे सीमलेस अपडेट को सपोर्ट करेगा, ताकि एक बार में फोन अगर अपडेट हो जाए तो उसको एक सिंगल रिबूट ही लगे, बार बार उसको रिबूट करके प्रॉपर अपडेट फॉलो करने की जरूरत नहीं है। अपडेट की फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज की जाएगी, प्लस अपने बजट और मिड रेंज फोन्स के अंदर भी अपडेट्स के अंदर फोकस किया जाएगा, जैसे कि गैलेक्सी A16 के अंदर आपको सिक्स ईयर के Android अपडेट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही एआई के अंदर कोई बात करें तो जनरेटिव एआई एडिटर मिलेगा, गैलरी के अंदर आप एआई सर्च को यहाँ पे यूज कर पाएंगे और लाइव एक्टिविटीज, नई विजिट्स, ये कुछ चीजें आपको देखने को मिलेंगी वन UI 7 में। इसी के साथ ही बात करें तो OxygenOS 15 काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि OxygenOS 15 आपको वैसे ही देखने को मिलेगा जैसा ColorOS 15 और Realme UI है। बेसिकली ये तीनों UI बिल्कुल एक ही जगह से आते हैं और डिफरेंस भी इनके अंदर कोई ज्यादा नहीं होता, मोस्टली होता है ब्लोटवेयर्स का। ColorOS और Realme UI में कुछ ब्लोटवेयर्स आ जाते हैं, जबकि OxygenOS कंपेरेटिवली यहाँ पे क्लीन रहता है। और OxygenOS 15 देखा जाए तो इस बार ऐसा लग रहा है कि iOS से बहुत ज्यादा इंस्पिरेशन लिया और एप्पल के आईफोन के अंदर जो लुक एंड फील था वो अब OxygenOS का यहाँ पे पार्ट बनता जा रहा है। लेकिन बात करें तो कुछ अच्छी चीजें भी हैं इसके अंदर। सबसे पहले तो पैरेलल प्रोसेसिंग को इंप्रूव किया गया, यानी कि आप एक साथ अपने मोबाइल फोन के अंदर 20 ऐप्स को एक साथ रन कर सकते हैं, कोई भी ऐप रैम से बाहर नहीं जाएगी और उसे आपस में स्विच कर सकते हैं। तो जो लोग multitasking करते हैं उनके लिए फीचर तो कमाल होने वाला है। इसके साथ ही स्मॉलर सिस्टम फुटप्रिंट रखा जाएगा, यानी कि जो सिस्टम का जो साइज होगा, सिस्टम में जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसकी जो ऐप्स होती है वो पहले से ज्यादा छोटा किया जाएगा, ऑलमोस्ट 20% लेस स्टोरेज यहाँ पर लेगा। इसके साथ ही यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन वगैरह की जो customization होती है वो कुछ चीजें देखने को मिलेंगी और आपको क्विक सेटिंग्स के अंदर कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे, आइकन के अंदर चेंजेस देखने को मिलेंगे और काफी हद तक जो लुक एंड फील होगा वो iOS से यहाँ पे लिया जाएगा। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो एआई को भी इंटीग्रेट किया गया, जैसे कि एआई के जो टूल्स होते हैं वो गैलरी में निकाले जाएंगे, जहां पे आप AI unblur, AI reflection eraser, AI detail boost, ऐसे कुछ एआई चीजों को इंटीग्रेट किया जाएगा। इसके साथ ही एआई का यूज करके आप नोट्स यहाँ पर ले पाएंगे, उन्हें समराइज कर पाएंगे, ये फीचर डाले गए एआई के। और एआई रिप्लाई वाला फीचर डाला गया जो मैसेजिंग ऐप्स के साथ काम करेगा। और हाँ, जो famous circle to search feature था वो भी अब OxygenOS 15 का यहाँ पे पार्ट बन के रहेगा। इसके साथ ही Funtouch OS 15 भी यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ऑलरेडी iQOO 12 को इसका अपडेट यहाँ पे मिल चुका है और वीवो की X100 series में भी यहाँ पे अपडेट यहाँ पे आने वाला है। और Funtouch OS के साथ एक अच्छी बात है कि कंसिस्टेंटली ये लोग अपने ओएस को बेटर कर रहे हैं और अपडेट ज्यादा जल्दी से जल्दी अपने फोन्स के अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं। और Funtouch OS की खास बात है कि वीवो और iQOO दोनों के फोन्स में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन बात करें Android 15 के साथ क्या नया लेके आ रहा है, सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ परफॉर्मेंस एनहेंसमेंट है, जैसे प्रायोरिटी शेड्यूलिंग वगैरह। यहाँ पे ऑब्वियसली इसको देखेगा जिसके अंदर आपकी रिसोर्स को मैनेज करेगा और ऐप्स वगैरह को 15% फास्ट लोड करेगा। ओवरऑल मेमोरी के अंदर एनहेंसमेंट की गई कि मेमोरी के अंदर अच्छे तरीके से मैनेज करे और ज्यादा से ज्यादा ऐप्स रख ले। और जो अल्ट्रा गेम मोड होता है उसे इंट्रोड्यूस किया गया ताकि गेमिंग वगैरह के अंदर यहाँ पे अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस निकाली जा सके। इसके साथ ही UI के अंदर भी काफी सारे एलिमेंट्स को यहाँ पर रीडिजाइन वगैरह किया गया है।
और यहाँ पे customization के भी मल्टीपल ऑप्शन है और नई थीम्स और नए वॉलपेपर्स को भी निकाला गया है। और इसके साथ ही एआई के अंदर बात करें तो एआई का यूज यहाँ पे फोटोग्राफी, फोटो एडिटिंग के अंदर भी, इवन लाइव ट्रांसक्राइबिंग के अंदर भी यूज किया जाएगा और आपको मल्टीपल डायनेमिक इफेक्ट्स वगैरह देखने को मिलेंगे। ओवरऑल बात की जाए तो कुछ बेसिक फीचर्स को निकाला जाएगा और एआई के ऊपर यहाँ पे थोड़ी सी हाईलाइट वगैरह यहाँ पे रखी जाएगी। इसके साथ ही ये अपडेट को वीवो और आईको के फोन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अब बात करते हैं Xiaomi और पोको के बारे में, जिसके अंदर दोनों ही फोन के अंदर अब HyperOS आ गया है और फाइनली चाइना के अंदर HyperOS 2.0 शोकेस कर दिया गया। अब HyperOS 2.0 जब इंडिया और जिसको ग्लोबल रोम आएगा तो वहां पे कुछ चीजें बदल सकती है, लेकिन एक बेसिक आइडिया यहाँ पे दे सकता हूँ। HyperOS 2.0 में एक इंटरेस्टिंग फीचर होगा, वो होगा हाइपर एआई का, जिसके अंदर basic AI transcription, AI note करना और एआई का यूज करके फोटोज और वीडियोस एडिट करना, ये कुछ बेसिक फंक्शनलिटीज को रखा जाएगा। परफॉर्मेंस के लोग अपनी हाइपर कोर को लेकर आएंगे, जिस कारण से फोन जो रहेगा वो कंसिस्टेंटली अच्छी परफॉर्मेंस और स्मूथ तरीके से चलता रहे। और HyperOS 1 के अंदर कुछ लोगों को जो प्रॉब्लम आई थी बैटरी ड्रेन वगैरह की, वो धीरे धीरे लोग यहाँ पे फिक्स करें अपने आने वाले वर्जन के अंदर। और इसी के साथ ही यहाँ पे लॉक स्क्रीन के अंदर चेंजेस होंगे और UI और उसके एलिमेंट्स को भी चेंजेस में लेकर आया जाएगा, जहां पे अब इस बार ऐसा नहीं लगेगा कि आप MIUI को चला रहे हैं, आपको कुछ नया लुक एंड फील देखने को मिलेगा HyperOS में। इसके साथ ही हाइपर कनेक्ट जैसा फीचर है, जिसके अंदर आप टैबलेट और मोबाइल फोन को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको AI magic, AI art और मी कैनवस जैसे फीचर मिलेंगे और AI साउंड और वॉइस रिकॉग्नाइजेशन जैसे फीचर मिलेंगे, automatic call recording, call recording को समराइज करना, इस टाइप के कुछ फीचर्स को इंटीग्रेट किया जाएगा। लेकिन देखने वाली बात होगी जब इंडिया में HyperOS का निकाला जाता है तो वो यहाँ पर क्या। लेकिन ओवरऑल एक बात बता देना चाहता हूँ, Android 15 सच मामलों में कुछ इतना ज्यादा इंप्रेसिव नहीं लग रहा है और काफी हद तक बोरिंग लग रहा है। एक बात बताता हूँ, बेसिकली क्या है कि Android वर्जन में अब उतने बड़े मेजर चेंजेस नहीं आ रहे। Android 14 के बाद 15 में ज्यादातर कंपनीज अपने लुक एंड फील को चेंज कर रही हैं, परफॉर्मेंस चेंज कर रही हैं या सिमिलर जैसे एआई फीचर्स को यहाँ पे डाल रही है। लेकिन आने वाले समय में यही फीचर्स को धीरे धीरे और बेटर करेंगे और इसी में और ज्यादा चीजें इनपुट लेकर आएंगे। जैसे कि सैमसंग अपनी गैलेक्सी एआई का जब सेकंड वर्जन लाएगा तो उसमें और दूसरे फीचर्स को इंटीग्रेट करेगा और इस बार ये कोशिश करेगा कि आप जो एआई वाले टास्क होते हैं वो मोबाइल फोन में खुद ही यहाँ पे चला ले। स्पेसिफिकली बात करें जेमिनी नैनो का भी सपोर्ट देखना कि कौन सा UI कौन सा फोन कंपनी को सबसे पहले लेकर आते कि मोबाइल फोन में आप जेमिनी नैनो को यहाँ पे चला सकते हैं। और ये भी यहाँ पर देखना है कि Android 16 की जब इतनी जल्दी बात कर रहे हैं हम कि Android 15 अभी फोन में आया नहीं लेकिन Android 16 की बात चल रही है, तो वहां पे कुछ गूगल वाले कुछ मेजर चेंजेस लेकर आते हैं या फिर उसके अंदर भी कुछ माइनर चेंजेस करके उसे छोड़ देते हैं। ये एक देखने वाली बात है। इसके साथ एक इंटरेस्टिंग चीज जो मेरे को लग रही है ना पर्सनली, वो ये कि क्या Android में क्या कोई बड़ा मेजर चेंजेस आएंगे? नहीं, क्योंकि जहां पहले ऐसा लगता था ना कि Android के अंदर हर अपडेट के बाद आपके फोन के अंदर कुछ नए फीचर, नए changes, look and feel change हो जाएगा, जो आज से चार साल पहले तक लगता भी था हर Android वर्जन के साथ, लेकिन वो चीज आज के समय में काफी तेजी से कम होती जा रही है। और आज के समय मेरे को ये भी नहीं लगता कि अगर आप Android वर्जन में मिस आउट कर रहे हो तो कोई आप बड़ी चीज मिस आउट कर रहे हो। अगर आपका वर्जन Android 13 या 14 भी चल रहा है, अगर वो अच्छे से चल रहा है तो आप उसे चलाते रहो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली।
इवन यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता सकता हूँ, वो ये होगी कि यहाँ पे Android वर्जन से ज्यादा Android के security पैचेस को आप मैटर करिए, क्योंकि वो ज्यादा जरूरी है यहाँ पे। क्योंकि Android वर्जन भले ही एक वर्जन आपका पुराना चल रहा है, थोड़े बहुत फीचर्स कम है, उनसे आप काम चला लोगे, उससे इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन security पैचेस से बताऊं क्या रहता है, आपके फोन के अंदर एक्स्ट्रा security रहती है कि कोई मालवेयर वायरस आपके मोबाइल फोन को यहाँ पे हैक या अटैक नहीं कर पाएगा। ये एक लेवल जो मेरे को अच्छा लगता है, security पैचेस वाली चीज को हर कंपनी को मेरे हिसाब से मंथली कर देना चाहिए और नए security पैचेस हर फोन तक पहुंचने चाहिए ताकि लोग एक सिक्योर एक्सपीरियंस ले सकें। हालांकि UI के अंदर बोला जाए तो उसे स्टेबल बनाओ, बग फ्री बनाओ और एक स्मूथ एक्सपीरियंस जब तक क्रिएट ना हो तब तक कंपनी इसको इतनी जल्दी रोल आउट ना करे। तो बस यही चीजें रहेंगी। बाकी आप लोगों से मेरा एक सवाल है, आप लोगों को Android 15 यहाँ पे कैसा लग रहा है, ये बात जरूर से नीचे कमेंट बताइए। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगले वीडियो के अंदर। Good bye.